नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 7 अगस्त 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है बुधवार का है, क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, वर्षा ऋतु है, श्रावण महीने के शुक्ल पक्ष की तीसरी तिथि है, नक्षत्र पूर्वा है, योग परीख है, दिन का जो करण है वो तैतिल है और जो रात का करण है वह गरा है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह दस बजकर चौवन मिनट से लेकर बारह बजकर बत्तीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से लेकर बारह बजकर छप्पन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उस प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट से लेकर दो बजकर दस मिनट तक और यमगंड काल सुबह सात बजकर अड़तीस मिनट से लेकर नौ बजकर सोलह मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा कन्या, यह चंद्रमा सिंह राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा गुरु के साथ केंद्र योग करने जा रहा है, शनि के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन रवि और गुरु का लाभ योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर, पर हम चर्चा करेंगे।
So that that
तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ आपके द्वितीय भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े ट्रेड आज के दिन नहीं करना। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, छोटे मोटे तनाव रिलेशनशिप में आ सकते हैं, लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी इंटरेक्शन काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय, आपके दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ आपके तृतीय भाव का जो रवि है वह लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। वास्तु से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम आप में ले सकते हो। उसी प्रकार थोड़ा सा एक्सर्शन आपका ज़्यादा हो सकता है। अनपेक्षित लाभ मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, है और आप ही के व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ आपके व्यय भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। उसी प्रकार स्ट्रेस थोड़ा बढ़ सकता है, ध्यान रखें। उसी प्रकार किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आने आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। आने वाले दो से तीन दिनों में भी आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। कुल मिला के देखा जाए तो मिला जुला दिन आपके लिए साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित और आपके अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ आपके लाभ भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। खर्चों पर नियंत्रण रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट आज के दिन नहीं करना। स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। हालांकि आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट हो सकती है। आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए आर्थिक विषय पर शुभ फलदायी साबित होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण और आपके दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित रवि के साथ आपके दशम भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। आपको स्वयं पर ध्यान देना, कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। यह तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। घूमना फिरना आने वाले दो से तीन दिनों में ज़्यादा हो सकता है। जो कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण काम भी आपके होने की संभावना आने वाले दो से तीन दिनों में काफ़ी ज़्यादा बन रही है।
इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। इसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित रवि के साथ आपके भाग्य भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, कमिटमेंट, प्रॉमिसेस, कोई भी काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। स्ट्रेस, टेंशन, फ्रस्ट्रेशन आज के दिन काफी ज्यादा बढ़ सकता है, ध्यान रखिए। आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हैं। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी काफी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ अष्टम भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खर्चों के बारे में ध्यान देना, किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम हो सकते हैं। आज का जो दिन है आपको स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान रखना होगा। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में से शनि के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ आपके सप्तम भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम निर्णय आज के दिन नहीं लेना। आपके जो सहकर्मी या फिर वरिष्ठ होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आने वाले दो से तीन दिन बहुत ही ज़्यादा सफलदायी साबित होंगे। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम आपके हो सकते हैं। जो काम अड़े हुए हैं, जो काम पूरे नहीं है, प्रलंबित है, उनके बारे में आप निर्णय ले सकते हो। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के भाग्य भाव में धनु राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित रवि के आपके तृतीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ आपके षष्ठ भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। दिन काफी महत्वपूर्ण साबित होगा। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ अनपेक्षित लाभ मिल सकते हैं।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। द्वितीय भाव से शनि के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की समस्या ज़्यादा आ सकती है। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत अच्छी देखी जाएगी। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में से शनि के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ चतुर्थ भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ जो बातें हैं थोड़े से जोर पकड़ सकती है। छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। ये तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित वक्र शनि के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके पंचम भाव में स्थित रवि के साथ आपके तृतीय भाव का जो गुरु है वह लाभ योग करने जा रहा है। दिन काफी महत्वपूर्ण होगा। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी आने वाले दो से तीन दिन में काफ़ी अच्छी बन रही है। आज का जो दिन है आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 7 अगस्त 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।